अगर आपको याद दो traveling wave की equation यह होती थी a sin गे बगल में लिखिए देखो a sin omega t minus kx इससे काफी different है जो traveling wave में हर particle का amplitude a था और यह पता चलता था phase of particle बीच मैक्समीं में फेस्ट होता था यादे ट्रैवलिंग वेव की बात कर ले है यह अलग एस्टेशनरी वेविन की कहानी अलग है कि अपनी उधुन में है इनमें क्या है सुनो ज्याद सुनो इसमें क्या है कि यह पूरा एंप्लिट्यूड है अराम से समझो हमने जो भी फोटो कीच के बनाया था उसमें वाइनेट की एकोईशन यही सब तो आ रही थी कभी माइनस टूए साइन के एक्स कभी जीरो कभी टूए साइन के एक्स कभी जीरो और यह है मेरा फेस अभी थोड़ा कम फील आया है कोई बात में अभी आया है यह है पूरा फेस और यह है अंप्लिट्यूड यह पूरी चीज़ डिसाइड करेगी पार्टिकल का अंप्लि पार्टिकल is dependent on the position of पार्टिकल, displacement नहीं बोलना, displacement नहीं, amplitude, जितना वो मैक्समाम ले सकता है, कभी जीवन में, कभी जीवन में जितना मैक्समाम ले सकता है, वो डिपेंड करेगा उसकी X की वैलूट है, आराम से सुनो, आराम से, अभी फील दिलवा देंगे, कुछ पार्टिकल ऐसे हैं, जो इतने बतकिस्मत हैं, कि कभी भी डिस्प्लेस नहीं हो पाएंगे, हमेशा अपनी mean position पे, nodes, जड़ा nodes की position निकाली जाए, भाई साथ, nodes वो हैं, जिनको समय से फरक नहीं पड़ रहा, समय बदल रहा था, पर nodes हमेशा अपनी displacement जीरो किये थे, मतल value 1 हो जाए, कहते हैं, job maximum displacement ले लो, पर वो नहीं ले पार है, उनका displacement जीरो हो, और जिनको time से कोई फरक ना पड़े, टी जे कुछ लेना देरा नहीं, टी चेंज करो, हम तो 0 पर 0 पर रहेंगे, जैसे, मतलब इसको हटा तो, इससे मतलबी नहीं है, वो जिनका y net 0 हो, उनकी कुछ ऐसी position थी, मतलब, ये term उनका 0 था, उनका 2a sin kx ही 0 था, हमेशा, उनका amplitude ही 0 है, ये पूरी चीज़ आप्लिटी हो, sin 260 हो, 3 pi हो, 4 pi हो, इन सब जगा पर, आपने देखा है, sin theta की value 0 रहती है, मतलब, kx की value अगर 0 है, pi है, 2 pi है, तो, चाहे time जो हो जाए, उस particle के displacement 0, कौन सा particle भी दिखा रहे है, आप से, टेंचन नहीं, सब सही है, k की value, 2 pi by lambda, k की value, 2 pi by lambda, into x, is equal to 0, pi, 2 pi, 3 pi, 4 pi, n pi भी बोर सकता हूँ, पर नहीं बोलूगा, क्योंकि मैं confused नहीं करना चाहता, pi से pi मरेगा, x की पहली value आएगी 0, pi से pi मरेगा, x की दूसरी value आएगी lambda, pi से pi मरेगा, x की तीसरी value आएगी lambda, फिर आएगी 3 lambda by 2, फिर आएगी 2 lambda, क्या यहीं पे हमने notes देखा था, शायद x 4 मिलेंगे 0 पे, lambda by 2 पे, lambda पे, 3 lambda by 2, 2 lambda, x की in position वाले particle, कभी भी, कभी भी अपनी position नहीं छोड़ेंगे, चाहिए time कुछ भी हो, in particle का amplitude, 0, standing wave में यह amplitude नहीं होता है, यह पूरा amplitude, particle, amplitude of particle is dependent on position of particle, particle की position decide करती है, कि वो कितना amplitude ले सकता है, यह particle वेचारे, इनका amplitude हमेशा 0, चाहिए time कुछ हो जाए, चाहिए time कुछ हो जाए, यह value तो इनकी 0 रहेगी न, सो चो x fix हो गया, किसी particle के लिए क्या fix होता है, x, x is equals to 0 वाला particle, उसके लिए हमेशा वाइनर 0, चाहिए time जितना हो जाए, x is equals to lambda by 2 वाला particle, उसके लिए यह value 0 अप चाहिए time जो भी हो, वो हमेशा rest पर रहेगा, यानि amplitude of particle is dependent on the position of particle, यही feel कर आ रहा था, वो तो phase है बगलवाल वो तो phase बता रहा है, कि particle कितना उपर हो कितना नीचे जाएगा, और समझते है, node समझ में आया, चलो anti-nodes पकड़ते हैं, यह मिटार दे, feel हो गया है, amplitude of particle is dependent on the position of particle, feel हो गया है, चलो मिटारते हैं इसको, अच्छ, anti-node को पकड़ते हैं, और anti-node को पकड़ते हैं, anti-node, anti-n एक लाइन ऐसे बोलो, या maximum displacement ले सकते हो, हमेशा maximum पर नहीं रहेंगे, वो भी ऐसे चम कर रहे हैं, बट उनका amplitude maximum हो, यानि, अगर chance मिले, तो इनका amplitude maximum हो जाए, मतलब हम यह मानके चलते हैं, कि face तो favor कर ही रहा है, हम यह मानके चलते हैं, suppose करके, कि cos omega t, अपने आप maximum value ले यहाँ 1 भी लेता तो भी इनको फरक नहीं पड़ता है, हमने 1 की value दे दी, हमने का चलो यह चीज तो 1 है, अब बताओ, कौन से particle सबसे उपर जा सकते हैं, अब y net किस पे dependent हो गया, सिर्फ x पे, तो जहाँ पे sin kx की value maximum होगी, वहाँ वहाँ पे उन उन particles का amplitude सबसे जादा है, feel हो रहा है, अब y net सिर्फ x पे dependent है, कुछ ऐसे बतकिस्मत x होंगे कि कुछ भी रखो, उनका net displacement 2 है आई लिए रहा है, आई नहीं सकता कभी, time वाले factor ने तो पूरा favor का दिया, जाओ हम 1 हो गया, अब मालो x की value है, मालो kx की value कुछ भी मालो, 30 degree आ रही है, kx की value हुमा आ 30 degree, sin 30 की value कितनी होगी, half, तो half से half कड़ गया, उनका by net कितना होगा, a, तो वो a से ज्यादा amplitude लें नहीं सकते, कभी life में, सब particle का amplitude अपना, अब ये वो किस्मत वाले particle जिनका amplitude सब से जागा, कब होगा, जब sin kx maximum हो, sin kx maximum कब होता है, जब kx की maximum value 1 होती है, 1 कब होता है, जब sin theta की value, pi by 2 हो, 90 पे, plus minus 1 लेने, बल्कि, उपर जाए, निची जाए, हमसे क्या मतले, तो pi by 2 और 3 pi by 2, 270, 5 pi by 2, 7 pi by 2, हाँ या ना, 4 pi by 2 मतले, 2 pi हाजाएगा, 2 pi या नी, 3,60 हो जाएगा, यहाँ से k की value, 2 pi by lambda, into x is equals to either pi by 2, या 3 pi by 2, या 5 pi by 2, या 7 pi by 2, यहाँ से pi pi मरेगा, x की पहली value जो आएगी, वो आएगी lambda बटे 4, दूसरी value आएगी, 3 lambda बटे 4, तीसरी value, 5 lambda बटे 4, चोथी 7, क्या यही मैंने वहाँ पे भी दिखाई थी, अब यहीं यहाँ प्रूफ की, यह क्या है सारे, anti node, anti node y net maximum हो सकता है, हमेशा नहीं होगा, in conditions पे होगा, बाकी particles तो इस condition में भी जाकर net amplitude maximum, बहुत जाला maximum नहीं कर पाएंगे, यह वो particle हैं, जिनका y net given situation में 2a आ सकता है, क्योंकि उनके लिए sin k x की value 1 है, sin k x की value 1 है, हमेशा, कुछ ऐसे particles हैं, भाई, x तो fix है ना, x तो रूप पे fix कुछ ऐसे particle हैं, जिनके लिए sin k x की value 1 करके रखा हुआ है, कि हम तो maximum है, अब हमारा displacement सिर्फ time dependent कर रहा है, समय के साथ हमें सेचम कर रहे है, हमारा amplitude 2a, यानि इन particles के अगर मैं equation लिख थी, equation simple, in particles की equation लिख सकता हूं, 2a cos omega t, in particles की बात कर रहा हूं ध्यान से, in particles की, in particles के लिए यह value हमेशा वन है उस पार्टिकल देखा इसकी value तो हमेशा वन है तो हमें उसकी equation लिख दी 2a cos mega t यानि यह पार्टिकल एक्वेशन कर रहा है with amplitude 2a इससे ज्यादा क्या feel होगा standing wave का कुछ भी गलत नहीं है सब सही बताया है और यह particle ऐसे बतकिस्मत है time कुछ भी रखो हमेशा अपना displacement 0 रखेंगे इनको nodes इनको entire nodes यहां से देख सकते हो दो nodes के बीच में distance lambda by 2 दो entire node की बीच का distance c lambda इसको minus करो 2 lambda by 4 यानि lambda by 2 node or anti node के बीच का distance दिख रहा है lambda by 4 क्या इतनी सारी चीज़ें आपको यहां पर दिखाई पढ़ें बहुत-बहुत बधाई हो आप standing wave समझ चुके हैं आप standing wave को समझ चुके हैं पूरा रूप से पूरा रूप से समझ चुके हैं standing wave की equation क्या हो सकती है देखो अगर ऐसी equation है 2a sin kx sin omega t this is also a standing wave क्या फरक होगा इसका phase अलग है और इसके amplitude की equation अलग है इसके nodes anti nodes कहीं और होंगे मैं नहीं पता निकाल देंगे हम और कैसे निकालेंगे निकालने के लिए इसको 0 कर देंगे anti nodes निकालने के लिए इसको 1 कर देंगे मिलगे बस और वो तो phase बता रहा है particle का जैसे मालू एक और देखो बड़ा प्यार से एक simple लिए देता हूं मैं 2a sin kx plus pi by 3 sin omega t plus pi by 2 मालू ऐसे लिखा नहीं यह भी standing wave है general equation लिखनी कुछ भी हो सकता यहां sin cos sin cos 2a ना लिखा हो और कोई चरूली थोड़ी ना कोई ऐसे लिखके दें माल लो तो यह थोड़ी ना काऊंगे standing wave नहीं है गद ही हो कि एक दम sin kx माल ले लिखा है cos omega t plus pi by 6 तो यह थोड़ी ना कोई standing wave नहीं है भाई है इसका amplitude a है अब यहां पर 2a की जगाए है यह जिन wave से बनी होगी उनका amplitude a by 2a by 2 होगा नहीं समझे जिन wave से यह बन के आई है उनका amplitude a by 2a by 2 होगा बस नहीं आरी बात समझो है अच्छा एक चीज और समझो एक सवाल यह भी आ चुका है कि standing wave जिन wave से बनती है standing wave की frequency वही होती है जो उन waves की हो standing wave की wavelength वही होती है जो उसकी बनाने वाली waves की हो लिख लेना इस बात को देखो इनका k और omega क्या है same omega से frequency मिलती है k से wavelength तो k और omega उन्हीं waves से आया है जिन से यह बनी है from from those waves from those waves from which it is formed वैसे तो यह वेव ही नहीं कित्ती बार मैंने बताया है सच में ठीक है तो k यानि wavelength और frequency सेम होती है कोई आपसे कहता है वह waves लिखके दिखो amplitude की बात करें तो amplitude इनका आधा कर दो a by 2 यहां 2 है तो amplitude a एक wave को positive में travel करो एक को negative क्लियर है यहां तक कुछ बाते समझ में हैं यह सारी किसकी equation है standing wave की अगर क्या different होगा मान लोग उनको यह standing wave लिखके देते समझो रहा क्या सवाल पूसकता है कहेगा बताओ इसमें nodes कहा है मान लो सवाल आ गया इसमेटार्दों में यह समझगे wavelength और frequency अपनी ही उनी waves के लेती है जिससे बनी है और amplitude जिनसे बनी उनका double होता है इनका मान लो अपने को यह सवाल देते हैं अब बोले कि नोर्स की position बताओ तो अपने के थोड़ी ना आया है कि नोर्स की position क्या होती है अपन समझ के आया है अब अनको पता है इससे नोर्स कोई लेना देनी नहीं समय कुछ भी हो नोर्स वाले point की displacement 0 तो हम उठाके इसको 0 करेंगे तो sine kx plus pi by 3 की value को हम 0 करेंगे हम पता है sine theta की value 0 कब होती है sine theta की value 0 होती है जब theta की value 0 हो 180 हो 360 हो 3 pi हो बस solve कर लेंगे k की जगे 2 pi by lambda रख दो x की value निकाल लोगे नहीं आया बात के की जगा रख दो 2 pi by lambda into x plus pi by 3 को दर भेज़ दो 0 minus pi by 3 पहला हो गया minus pi by 3 pi minus pi by 3 तो 3 pi minus 2 pi by 3 2 pi minus pi by 3 तो 3 to the 6 6 minus 5 pi by 3 और या से pi by cancel x की values निकाल लो बहुत समझ में आ रहा है अब इसे पहला जो node आ रहा है वो negative पीछे था जहां आप origin समझ रहा है उससे पहले node बना है मतलब nodes की position रट के नहीं जानी है depend करेगा situation पे फिर वहां से आपको आगे बढ़ना है इस तरह से anti-nodes पी निकाल सकते है distance between two nodes, anti-nodes अभी भी क्या आएंगे, same बोलो feel हो रहा है कहानी, चलो standing wave आपको feel हो गया झाल